केजी अफ चेप्टर टू से अब अगला धमाका होगा आइटम सौंग का जाने कब होगा रिलीज इन दिनों हर जगह सिर्फ एक ही फिल्म की गुंच सुनाए दे रही है और वह फिल्म कोई और नहीं बलकि साउट सिनमा की मोश्ट वेटेड फिल्म केजी अफ चेप्टर टू है दोस्तों आप सभी वाकिफ है कि इस फिल्म के लिए लोग कितने पागल है और कितना बेसबरिस से इस फिल्म का इंतजार कर रहे है फिल्म के रिलीज के अब कुछ ही दिन बागी है और इन दिनों के जी फ चेप्टर टू को लेकर तमाम सोशल मेडिया पर एक अलगी ट्रेंड चाया हुआ है दरसल जब से इस फिल्म का अनाउंसमेंट हुआ है तब से फिल्म का ट्रेलर और आइटम सॉंग काफी चर्चा में रहा है अलाकि यश ने फिल्म से ट्रेलर को रिलीज कर दर्शको को रहत दे दी है लेकिन अब तक इस फिल्म से आइटम सॉंग रिलीज नहीं हुआ है और दरशोकों की यही मांग है कि जल से जल इस फिल्म के आइटम सॉंग को भी रिलीस किया जाए तमाम सोशल मीडिया पर लोगों की यही मांग है कि अब फिल्म को रिलीस होने में दो तीन दिन बचे हैं और अब फिल्म से यश को आइटम सौंग रिलीस कर देना चाहिए दोस्तो इस फिल्म के आइटम सौंग को लेकर जो माहौल है वा काफी गर्म है और हर को यही उम्मीद लगाए बैठा है कि अब फिल्म की रिलीस से पहले केजी एफ चेप्टर टू के आइटम सॉंग को रिलीस किया जाए उमीद है कि केजी एफ चेप्टर टू से येश आइटम सॉंग को भी जल्द रिलीस करेंगी दरहसल दोस्तो इस आइटम सॉंग को लेकर जो माहौल बना हुआ है उसकी वज़ा है आइटम सॉंग में होने वाले कॉम्बिनेशन को लेकर क्योंकि इस बार आइटम सॉंग में भारत के सूपर स्टार रॉकी के साथ बॉलिवूड की आइटम क्वीन नौरा फते ही देखने को मिलने वाली है और दोनों की कैमिस्ट्री को एक साथ परदे पर देखने के लिए लोगों को इंतिजार करना मुश्किल हो रहा है क्योंकि बॉलिवूड में नौरा एक ऐसी एक्टरिस है जिनके सबसे ज़्यादा आइटम सॉंग सूपर डूपर हिट होते है लोग उन्हें आइटम सॉंग विद देखने के लिए काफी बेताब रहते है और वैसे भी इस बार तो वे इंडिन सीनिमा की सबसे बड़ी फिल्म में देखने को मिलने वाली है और इसलिए ये बेताबी भी बनती है तो दोस्तों आप क्या सोचते हो फिल्म के आइटम सॉंग की रिलीज को लेकर अपनी राय हमें कमेंट में ज़रूर बताए